36 गड़ के कोरबा में ग्राम पंचायच सचिव अपनी मांगों को लेकर उखडे हुए नजर आ रहे हैं वेह अपनी मांगों को लेकर अनिश्चित कालीन हर्ताल पर बैठे हुए हैं आज शुक्रवार को भी उनकी अनिश्चित कालीन हर्ताल जादी रही हरताल के छटे दिन भी ग्राम पंचायत सचीवों ने सरकार के खिलाफ जम कर नारे बाजी करते हुए अपनी अंदेखी कार ओप लगाया आज जन्पत अध्यक्ष संतोष पंद्रो सचीवों की आनिश्चित कालीन हरताल के समर्थन में पहुँचे और कहा कि सचीवों की मांग जायज है इसलिए इनकी मांग को जल्द पूरा किया जाए क्योंकि इनकी हरताल से ग्राम पंचायत के विकास में बुरा असर पड़ रहा है ग्राम पंचायत में विकास कार्य नहीं हो पा रहा है और साथ साथ जीवित एवं रित्यु पंजियन के लिए ग्रामीर पंचायतों के चक्कर काट रहे हैं वहीं आपको बता दे कि सचीवों का कहना है कि अगर हमारी मांग जल्द पूरी नहीं होती तब तक ऐसे ही डटे रहेंगे बता दे चले कि ग्राम पंचायत सचीव शाशकी अकरण की मांग को लेकर हड़ताल पर बैठे हुए हैं कोरबा से समान दाता राम गोपाल कश्यप की रिपोर्ट मैं सचीवों लोगों को एई बोलना चाहती हूँ कि सचीवों लोगों का मांग सबीलियन करना है अभी छह तारी को मुख्य मंत्री आएंगे उसमें मैं इस मुद्दा को उठाऊंगी अब इनकी मांग जायज है ऐसे ही लेटे स्कूबरे पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइफ, शेर और सब्सक्राइब करें घन्ने वाल अपर्फेक्ट वेन्यू फर वेडिंग, लाँचिंग और पाती राजगराना और जोती गार्डन अजेबी बैंक्वेट्स एंटरप्राइब